Hello guys, welcome to the channel. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Neet pg 2023 की, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं राउंड फर्स्ट कट ऑफ। जैसा कि आप सबको पता है जारी हो चुकी है। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे राउंड फर्स्ट की कितनी कट ऑफ रही है, और हम इस वीडियो में ये भी डिस्कस करेंगे कि कितना positive shift रहा है और कौन कौन सी ब्रांचेज में नेगेटिव शिफ्ट आपको देखने को मिला है। तो हम डिस्कस करेंगे जनरल कैटेगरी के लिए राउंड फर्स्ट। सबसे पहले हम बात करेंगे ऑल इंडिया कोटा। तो अगर हम बात करें ब्रांच वाइज रेडियो डायग्नोसिस की, तो ये केवल सिंगल ब्रांच है जिसमें आपको नेगेटिव शिफ्ट देखने को मिला है माइनस दो सौ बत्तीस का। जो ब्रांच आपको इक्कीस सौ चार दो हज़ार बाईस राउंड फर्स्ट में मिली थी, वही इस बार अट्ठारह सौ बहत्तर तक ही आपको मिलने वाली है। तो ये आपको नेगेटिव शिफ्ट देखने को मिला है only single branch. Then after अगर हम बात करेंगे सभी ब्रांचेज की, तो इनमें आपको सबको positive shift देखने को मिला है, जो कि एक अच्छी न्यूज़ है। अगर हम बात करें डर्मेटोलॉजी की, तो आपको यहाँ पे ग्यारह सौ अट्ठानवे का positive shift देखने को मिला है। जनरल मेडिसिन की बात करें तो पाँच सौ बारह का, पीडियाट्रिक्स की बात करें तो सोलह सौ नौ का, ऑर्थोपेडिक्स की बात करें तो छब्बीस सौ सोलह का, ऑब्स गाइनी की बात करें तो एक सौ बयालीस का, जनरल सर्जरी की बात करें तो अट्ठारह सौ इकतीस का, टीबी चेस्ट की बात करें तो बत्तीस सौ अड़तालीस का, इमरजेंसी मेडिसिन की बात करें तो अट्ठाईस सौ अट्ठावन का, पैथोलॉजी की बात करें तो नौ हज़ार चार सौ पिचहत्तर का, साइकेट्री की बात करें तो पैंतीस सौ तिरानवे का, ऑप्थेल्मोलॉजी की बात करें तो अड़तीस सौ सोलह का, ईएनटी की बात करें तो अट्ठाईस सौ सत्तानवे, एनेस्थेसिया तीन हज़ार आठ सौ सड़सठ और रेडिएशन ऑन्कोलॉजी सात सौ अट्ठारह। तो ये आपको बिल्कुल सभी में positive shift देखने को मिला है comparison to 2022 round first cut off. तो ये एक आपके लिए काफ़ी अच्छी न्यूज़ है। नेक्स्ट हम बात करेंगे DNB की। तो यहाँ पे भी आपको ओनली एक ब्रांच में नेगेटिव शिफ्ट देखने को मिला है, बाकी सभी ब्रांचेज में आपको positive shift देखने को मिला है। जिससे हम बात करें DNB टीबी चेस्ट की, तो इसमें आपको negative minus two four nine rank का इफेक्ट हुआ है, बाकी सभी में आपको positive shift देखने को मिला है। ये भी आपके लिए एक अच्छी न्यूज़ है। DNB रेडियो डायग्नोसिस की बात करें तो बारह सौ अड़सठ का आपको positive shift मिला है। डर्मा की बात करें तो इक्कीस सौ नवासी का। जैसे जनरल मेडिसिन की अगर हम बात करें तो उन्नीस सौ सैंतीस का positive shift देखने को मिला है। पीडियाट्रिक्स की बात करें तो आठ सौ उनहत्तर का, और अगर हम बात करें ऑर्थोपेडिक्स की तो यहाँ पे आपको बत्तीस सौ इकहत्तर का positive shift देखने को मिला है comparison to last year. General surgery की बात करें तो दो हज़ार अट्ठानवे का, एंड इमरजेंसी मेडिसिन की बात करें तो पच्चीस सौ उनहत्तर का, पैथोलॉजी की बात करें तो ग्यारह हज़ार पाँच सौ बानवे का, साइकेट्री की बात करें तो अड़तीस सौ इकतालीस का, ऑप्थेल्मोलॉजी की बात करें तो चार हज़ार एक सौ बयालीस का, ईएनटी की बात करें तो बावन सौ इक्यानवे का, रेडिएशन ऑन्कोलॉजी की बात करें तो चौवन सौ सत्रह का ये आपको positive shift देखने को मिला है in DNB quota in round first 2023 cut off. तो ये हम यहाँ पे ओनली जनरल कैटेगरी को डिस्कस कर रहे हैं। इतना ही चेंजेस, सेम सा ही चेंज आपको अदर कैटेगरीज में भी देखने को मिला है। फाइनली हम बात करें NBE Diploma कोटा सीट्स की फॉर जनरल कैटेगरी, तो यहाँ पे आपको सभी ब्रांचेज में positive shift देखने को मिला है। जो ब्रांच अगर हम बात करें सबसे पहले रेडियो डायग्नोसिस की, जिसमें आपको DNB और साथ ही ऑल इंडिया कोटा दोनों में आपको जो नेगेटिव शिफ्ट देखने को मिला था वही आपको NBE में आपको positive shift देखने को मिला है दो सौ बयालीस का। अगर हम बात करें ऑब्स गाइनी का तो पाँच हज़ार चार सौ इक्यासी का आपको positive shift देखने को मिला है। टीबी चेस्ट की बात करें तो पाँच हज़ार छः सौ।
उनचास का। एंड चाइल्ड हेल्थ की बात करें तो चार हज़ार नब्बे का, एनेस्थीसिया की बात करें तो ग्यारह हज़ार चार सौ चौहत्तर का, ऑप्थेल्मोलॉजी की बात करें तो ग्यारह हज़ार तेईस का, ईएनटी की बात करें तो सात हज़ार एक सौ पचपन का। वही हम बात करें फैमिली मेडिसिन की तो ग्यारह हज़ार दो सौ एक का पॉजिटिव शिफ्ट आपको देखने को मिला है। तो गाइज अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ऐसे ही काउंसलिंग से रिलेटेड अपडेट्स आपको इस चैनल पे दी जाएंगी। Thank you very much.